Amigos Blink, freezing time in a blink. नमस्कार दर्शकों, मैं सिमरन भारद्वाज आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करती हूँ हमारे आज के इस खास कार्यक्रम में। दर्शकों, यूँ तो Amigos Blink ने आपके सामने जो भी कार्यक्रम रखा आपने उसे बहुत सराहा। इसके साथ ही हमारा एक कार्यक्रम जो कि इलेक्शन कैंपेन से रिलेटेड रहा है, जिसका नाम है plan your vote with Simran Bhardwaj. उसमें आपने हमें इतना ज़्यादा सपोर्ट किया, उसमें आप लोगों का इतना ज़्यादा हमें प्यार मिला। लाहौल स्पीति की जनता को हमने इस बार कवर करने की कोशिश की। ऐसे में हमारी ये कोशिश सफल हुई और हमने जब लोगों से कहा कि अब आप अपने कौन से जनप्रतिनिधि के बारे में जो है वो जानना चाहते हैं, उन्हें हमारे कार्यक्रम में देखना चाहते हैं, तो वहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कि हमें बहुत समय से रिक्वेस्ट आ रही है कि हम आपके सामने सुदर्शन जास्पा जी को लेकर आए। जी हाँ, सुदर्शन जास्पा जी जो कि पूर्व ज़िला परिषद रहे हैं जालमा वार्ड से और वर्तमान में एलपीएस यानी कि Lahaul potato grower cooperative society के अध्यक्ष हैं। जी हाँ, मैं उसी एलपीएस की बात कर रही हूँ जो एशिया में बहुत ही नामचीन कोऑपरेटिव सोसाइटी में शुमार है। बार बार आप लोगों की रिक्वेस्ट पर हमने भी एक रिक्वेस्ट की सुदर्शन जस्पा जी से कि वो हमें वक्त दें और हमारे साथ इस चर्चा में आएँ। तो जी आप लोगों की ख़ास दरख्वास्त पर और हमारी रिक्वेस्ट पर हमारे साथ हमारी इस खास चर्चा परिचर्चा में मौजूद हैं श्रीमान सुदर्शन जस्पा जी। जस्पा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सिमरन जी, <clears throat> बहुत बहुत आभार आपका कि आपने हमें ये मौका दिया और आज इस चर्चा के माध्यम से अपनी जनता के साथ रूबरू होने का मौका दिया। बहुत बहुत आभार।
जी, आभार तो हम व्यक्त करते हैं जस्पा जी कि अपने इतने बिजी रूटीन में आपने हमें समय दिया। यूँ तो देखिए जस्पा जी, आपकी फ़ैन फॉलोइंग लाहौल स्पीति में बहुत ज़्यादा है। जैसे ही लोगों ने आपके बारे में हमें बताना शुरू किया, जैसे ही उन्होंने कहा कि प्लीज़ आप जो है वो जस्पा जी को एक बार अपने कार्यक्रम में बुलाएं, तो हम अपने दर्शकों का आवेदन जो है उसे स्वीकार किए बिना रह नहीं पाए। और आपके बारे में जब हम जानते गए तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हमें भी इम्प्रेस कर गई। तो ऐसे में देखिए, ऐसे तो आप किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं महोदय, पर फिर भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपका मूल परिचय जानना चाहते हैं, आपका परिवार, गांव, कस्बा, आपकी शिक्षा दीक्षा, प्लीज़ थोड़ा सा हमें उस बारे में अवगत कराएं।
नमस्कार, मैं सुदर्शन जस्पा, पूर्व जिला परिषद सदस्य और वर्तमान में चेयरमैन एलपीएस और डायरेक्टर ट्राइफेड। मैं लाहौल स्पीति के ग्राम पंचायत नालडा के एक छोटे से गांव जसरत से संबंध रखता हूं। मैंने अपनी एजुकेशन हिमाचल प्रदेश के इकलौते यूनिवर्सिटी एचपी यूनिवर्सिटी शिमला से मैंने एम एल एल बी की है और मास्टर ऑफ सोशल वर्क भी किया है। और अपने छात्र जीवन में कई छात्र संगठनों के साथ, जिसमें ट्राइबल स्टूडेंट एसोसिएशन और स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया में मैंने लंबे समय तक काम किया है।
जी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो जसपा जी आप 2016 से लेकर जो है वो 2021 तक आप जालमा वार्ड से ज़िला परिषद के रूप में चुने गए थे। तो ऐसे में सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी कि पंचायती राज की जो ये ज़िला परिषद व्यवस्था है, इसके क्या कार्यक्षेत्र होते हैं, ज़िला परिषद का क्या कार्य होता है, क्या संसाधन होते हैं?
सिमरन जी, वैसे तो पंचायती राज संस्था में जो ज़िला परिषद की जो पोस्ट है उसका समय समय के हिसाब से जो है इसका इसके कार्य क्षेत्र है, इसकी जुरिस्डिक्शन जो है बदलती रहती है। लेकिन फोर्टीन फाइनेंस में जो आपने टेन्योर बताया 2016 से लेकर 2011 2021 तक जो हमने काम किया है, उसमें जो हमारा कार्यक्षेत्र था वो बहुत ही सीमित था और उसमें जो हमारे संसाधन थे बहुत ही कम और बहुत सीमित संसाधन थे। तो उस सीमित संसाधन के अंदर आपने अपने पूरे जो जो एरिया है, ज़िला परिषद का जो क्षेत्र रहता है उसमें काम करना है और साथ ही साथ एक जनप्रतिनिधि के रूप में अपने लोगों के जो कंसर्न्स हैं, जो इश्यूज़ है, उसको भी सही तरीके से उठाना होता है।
जी, तो आपने जिस तरीके से भी बताया कि ज़िला परिषद के कार्यक्षेत्र क्या-क्या होते हैं, ऐसे में जसपा जी अब बात करते हैं उस कार्य की जिसके लिए आपको विशेष तौर पर जो है लोगों द्वारा याद किया जाता है, लोगों द्वारा सराहा जाता है। आप इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं कि किसी भी विकास की जो पहली सीढ़ी होती है किसी भी क्षेत्र के लिए, वो सड़कों से होते हुए गुजरती है। तो ऐसे में आपके जालमा में सड़कों का एक जाल जो बिछा आपके कार्यक्षेत्र के समय पर, जिसने लोगों को बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया, हमें भी बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया, इसके लिए आप कहाँ से प्रेरित हुए?
आ, मैंने आपको बताया कि मैं लाहौल स्पीति के ग्राम पंचायत नालडा से संबंध रखता हूँ और मेरे पंचायत के जो दोनों गांव हैं वो सड़क सुविधा से वंचित थे।
जी।
आ, बहुत बड़ा इशू था लोगों का कि जितना भी कैश क्रॉप्स है और गांव में जो भी सामान आना जाना है वो सभी जो है पूरा का पूरा पीठ पे उठाकर आप गांव से, खेतों से आ, स्टेशन तक उसको ले जाते थे। तो एक लोगों का जो है उसमें जो काम करने का जो पैटर्न था वो बहुत मुश्किल था, मुश्किलों भरा था। तो लोग लंबे समय से डिमांड कर रहे थे कि किसी तरीके से आ, आ, उन इन दोनों गांवों को जो है सड़क सुविधा से जोड़ा जाए।
जी।
आ, मुझे 2011-12 का इंसिडेंट याद है कि नालडा गांव के लिए जो चिनाब नदी पर जो पुल का निर्माण किया जा रहा था, लगभग सात आठ सालों से वो निर्माणाधीन था, लेकिन उसमें बहुत ही सुस्त गति से उसमें काम किया जा रहा था। तो गांव वाले नाराज़ थे, आक्रोशित थे, तो उन्होंने ज़िला प्रशासन के सभी अधिकारी, जिसमें डिप्टी कमिश्नर से लेकर प्रशासन के आला अधिकारी, उन्होंने उस जगह पे इनवाइट किया हुआ था। तो मेरा भी उस कार्यक्रम के अंदर जाना हुआ। यूँ तो वहाँ पे स्वागत सत्कार का कार्यक्रम था और लोग अपने तरीके से बात उठाना चाहते थे, लेकिन जब हम उसमें शामिल हुए और उस पूरे कार्यक्रम को जब हमने इस अव्यवस्था को लेकर और जो डिपार्टमेंट का जो ढुलमुल रवैया उसको लेकर जब लगातार सवाल करना शुरू किया, वाद विवाद का वहाँ माहौल बना, तो वो कार्यक्रम धीरे धीरे एक घेराव में तब्दील हो गया और एक आंदोलन की शुरुआत हुई उस पंचायत के अंदर। और उसके बाद जो है हमने लगातार इस पंचायत ने दो <clears throat> Lok Sabha चुनावों का बॉयकॉट किया और तत्कालीन मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल जी और उसके बाद वीरभद्र सिंह जी का से एक डेलीगेशन जिसको मैं खुद लीड कर रहा था, हम लोग मिले और हमने अपने इश्यूज़ को वहाँ पे रखा। हमारी कोशिश ये थी कि सरकार और प्रशासन तक जो है अपने मुद्दे को हम पहुंचाएँ, उस पर केंद्रित करें, लेकिन उसका परिणाम नहीं निकला। तो फाइनली 2016 के अंदर जब हम लोग इलेक्ट होकर आए तो हम फोकस थे कि इन दोनों गांवों को जो और इसके साथ में जो और भी गाँव हैं जो सड़क सुविधा से महरूम हैं, उनको जो है हमने सड़क सुविधा से जोड़ना है। तो 2016 में जैसे ही हम लोग आए तो हमने डिपार्टमेंट में दबाव बनाना शुरू किया, काम करने का प्रोसेस स्टार्ट किया। लेकिन अमूमन जो डिपार्टमेंट्स का काम करने का जो पैटर्न रहता है, जो तरीका रहता है, उसको आप देखते हैं कि लोग जो है उससे खुश नहीं थे। तो फाइनली जो उसमें रेवेन्यू का डॉक्यूमेंटेशन का काम है या जो फॉरेस्ट क्लियरेंस के लिए जो फॉरेस्ट राइट एक्ट के थ्रू जो प्रोविजंस है उसमें जो काम होना था उसको हमने अपने हाथ में लिया और फाइनली जो हमने काम करना स्टार्ट किया। और आपको मैं बताना चाहता हूं कि अपने इलेक्शन के चार महीने के अंदर हमने अपने गांव के लिए जो सड़क का निर्माण होना था उसका हमने शिलान्यास करवाया और साथ ही साथ जो साथ के जो नालडा गांव है उसमें जो पुल में निर्माण कार्य में जो देरी हो रही थी आ, उसको स्पीड अप करने के लिए लगातार जो है प्रशासन और डिपार्टमेंट पे दबाव बनाए रखा। और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे कि वर्किंग पाँच छः महीने के अंदर जो है हमारा अपना गांव जसरत जो है सड़क सुविधा से जुड़ गया। और ये जो लगभग पंद्रह से सोलह वर्किंग जो महीने थे उन महीनों के अंदर नालडा गांव के अंदर भी वो पुल बनकर तैयार हुआ। तो ये हमारी प्रेरणा रही थी कि हमने जो है जो जो दिक्कतें हम झेल रहे थे उससे हमने कैसे पार पाना है।
जी, तो ये तो रही प्रेरणा की बात। और अभी तक हमने जो यहाँ पर बात की वो दो सड़कों की बात की जिनकी लड़ाई आप इलेक्ट होने के पहले से ही जो है वो आपके जहन में थी कि अगर इस तरह से मैं चुन कर आता हूँ तो मुझे जो काम करना है, आप बहुत क्लियर थे।
जी।
बट आपने अभी सिर्फ दो सड़कों की बात की है, जनता के ध्यान में लाना चाहूँगी कि जालमा वार्ड में इन दो सड़कों को मिलाकर कुल जो है वो छोटी बड़ी चौदह सड़कों का निर्माण किया गया, जो एक छोटे से क्षेत्र में चौदह सड़कों का जाल इस तरह से बिछाना अपने आप में बहुत बड़ी बात रही है। तो प्रेरणा तो आपने बता दी, अब बाकी की जो बारह सड़कें हैं उनकी रूपरेखा आपने कैसे तैयार की?
जैसे मैंने आपको पहले बताया कि हम फोकस्ड थे कि हमने जो है जो जितने भी गांव जो सड़क सुविधा से महरूम हैं उनको हमने सड़क सुविधा से जोड़ना है। तो चूंकि हमने पहले ही दो सड़कों का अपने कार्यकाल के स्टार्टिंग से ही निर्माण करने में हमने अपनी पार्टिसिपेशन दी थी, तो हम जो है दूसरे जो गांव थे उनके लिए भी हमने काम करना स्टार्ट किया। लेकिन हम जो डिपार्टमेंट के जो इश्यूज थे या डिपार्टमेंट का जो काम करने का तरीका था उससे हमारे एफर्ट्स जो है बहुत ज़्यादा बढ़ बढ़ जाता था। तो जिला परिषद के जो जुरिस्डिक्शन है, जो कार्यक्षेत्र है, है उसमें हमने देखा था कि आ, उसमें जो है ग्रामीण सड़कों और एम्बुलेंस रोड के निर्माण की जो है उसकी व्यवस्था थी। तो हमने फाइनली ज़िला परिषद हेड से जो है इन सड़कों के लिए बजट की व्यवस्था की। और क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन का काम, फॉरेस्ट क्लियरेंस का काम हमने पहले ही कर कर रखा था, इसलिए उस काम से हम जो है हम यूज़ शुरू हो गए थे। तो हमने इन दो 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 जो और भी गांव थे जो साथ में मेरे लगते हुए हालिंग और तड़ंग गांव, इन गांवों के लिए हमने जो है काम करना शुरू किया और उसके जो टेक्निकल फॉर्मेलिटीज़ है, उसके डॉक्यूमेंटेशन का काम है, रेवेन्यू से रिलेटेड काम है, उस काम को हमने करना स्टार्ट किया और फाइनली जो है हमने इन इन गाँवों को भी जोड़ दिया। तो उसके बाद जो पूरे ज़िला परिषद वार्ड के अंदर माहौल बना कि क्यों ये जो है सभी जगह सड़कें बना रहे हैं, अपने हेड से बना रहे हैं, पीडब्ल्यूडी के थ्रू बनवा रहे हैं, तो क्यों ना जो है हमारे लिए भी इसका किया जाए। तो आ, लोगों के अपनी डिमांड्स आने लगे कि हमारे भी खेतों को जो है आ, सड़क मेन सड़क से जोड़ा जाए या कहीं और भी कनेक्टेड इश्यूज थे उसके लिए जो है काम किया जाना। तो हमने सहर्ष उसको करना शुरू किया और बाद में जो है एक हमारी स्पेशलिटी इस तरफ हो गई कि हम लोग जो है फोकस्ड होकर सड़क निर्माण का काम करने लगे, क्योंकि ये सबसे रेलेवेंट और सबसे जेन्युइन जो डिमांड जो है पब्लिक की तरफ से हमारे हमारे लिए आ रही थी।
जी, तो वाकई ही मैं अगर कहूँ कि जो सड़कों के जाल की बात, जब मैंने पहली बार आपके बारे में सुना था और स्पेशली बहुत सारे लोगों ने जब मुझे पेज पे रिक्वेस्ट किया कि मैम प्लीज़ आप सुदर्शन जास्पा जी को लेकर आइए, समय के कुछ ऐसी आ, हमारे साथ तकलीफ़ रही कि हम बहुत पहले आपके साथ इस तरह का इंटरव्यू करना चाहते थे, मगर आज हमें वक्त मिला है। तो वाकई मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ सर, क्योंकि नॉर्मली क्या रहता है कि जब भी किसी ग्रामीण क्षेत्र में ही आप सड़क निर्माण करने जाते हैं तो बहुत सारे चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ते हैं। ऐसे में लोगों को सेटिस्फाई करते हुए काम करना, कितने चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े और क्या क्या चैलेंजेस आपने फेस किए?
इसमें चैलेंजेस की बात करें तो जो डिपार्टमेंट के थ्रू जो हम काम कर रहे थे उसमें डिपार्टमेंट का काम करने का अपना तरीका, अपना पैटर्न है। तो जनरली जो है अगर कोई आदमी विद इन टाइम की कोई काम करना चाहता तो वो उसमें नहीं हो पाता है। तो हम एक तो ये हमारा कंसर्न था। दूसरा जो जितने भी डॉक्यूमेंटेशन का काम है, फॉरेस्ट क्लियरेंस से लेकर है, तो इसमें बहुत सारे टेक्निकल चीज़ें हैं, रेवेन्यू का काम है, उसके साथ साथ और और भी जो इसके क्लियरेंस से रिलेटेड काम है, इसमें बहुत ये टाइम इसमें समय लगता है, इसमें बहुत एफर्ट्स लगते हैं। तो ये भी अपने एक बड़ा चैलेंज है। और उसके साथ साथ में आ, क्योंकि सड़कों का निर्माण होना है, डेवलपमेंट में आपकी लैंड का यूज़ होना है, आपके पेड़ उसमें इस्तेमाल होने हैं, तो मुझे सबसे बड़ा चैलेंजिंग ये लगा कि उसमें बहुत सारे लोग जो है इस इस प्रोसेस के लिए तैयार नहीं होते हैं। तो आ, कई बार जो है लोग फॉरेस्ट लैंड में या जो फॉरेस्ट के जो पेड़ है उस पर भी अपनी आपत्तियां दाहिर इसमें जाहिर करते हैं। तो हमने जो है लोगों को कन्विंस किया, लोगों को समझाने की कोशिश की है, जो कानून की जो टेक्निकलिटीज़ थी उसको लोगों को बताया और उसके बाद जो एक कंसेंट बनी, एक माहौल बनाया गया कि ये जो है सड़क जो है डेवलपमेंट का एक पार्ट है, ये इसको आज नहीं तो कल तो बनाना ही है, तो आज हम एफर्ट्स कर रहे हैं तो इसको किया जाना चाहिए। और सबसे बड़ा इसमें यह है कि अगर पॉलिटिकल सिस्टम या आपकी प्रशासनिक व्यवस्था अगर आपके फेवर में नहीं है तो ये काम जो है बहुत चैलेंजिंग इसमें हो जाता है। तो इन सारे चैलेंजेस को हमने दरकिनार करते हुए लोगों की जो भावना थी, जो लोगों की एक्सपेक्टेशन हम, हमसे थी, उससे हमने प्रेरणा लेकर हमने इन बाधाओं को पार किया और फाइनली रिजल्ट आपके सामने है।
जी, और वाकई देखिए लोगों को इस तरह से सेटिस्फाई करते हुए विकास कार्य करना, वो भी इतनी आ, मैं कहूँ कि इतनी आ, लोगों को अपने साथ लेकर चलना वाकई काफ़ी चैलेंज भरा रहा होगा। और साथ ही एक ज़िला परिषद के सीमित कार्य क्षेत्र और सीमित संसाधनों के साथ कार्य करना, अब मुझे वाकई लग रहा है कि क्यों लाहौल की जनता जो है वो चाहती थी कि आप इस तरह का इंटरव्यू हमारे साथ करें, ताकि हमारे तमाम जितने वर्तमान में ज़िला परिषद हैं इस वक्त, वो भी जो है आपसे प्रेरित हों, वो भी जो है आपसे कुछ ना कुछ सीख। और इसके साथ ही अब मैं जानना चाहूँगी कि इसके अलावा आपकी क्या प्राथमिकता रही? अभी तो चलिए हमने सड़कों की बात की, पर आपके पाँच साल के कार्यकाल में ज़िला परिषद के और क्या प्राथमिकता रही आपकी अपने वार्ड में?
हाँ, हमारे वार्ड में हमने जनरली उन्हीं कामों को फोकस किया है जो लोगों के डिमांड के अनुरूप हम लोग काम करते रहे हैं। जहाँ पे आ, क्योंकि डिमांड्स तो बहुत ज़्यादा है, लाहौल स्पीति अपने आप में बहुत एक, अगर आप बुनियादी सुविधाओं को देखें तो बहुत एक पिछड़ा हुआ ज़िला है, तो लोगों के तो बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन हमने अपने रिसोर्सेज और अपने कार्य क्षेत्र में जो हमारे जो जो सीमाएं हैं उसको देखते हुए हमने लोगों की जो प्रायोरिटीज़ हैं उसको सेट किया और हमारी कोशिश रही है कि हम उस काम पे हाथ डालें जो जनरली और लोग नहीं कर पा रहे हैं। तो हमने ये सड़कों का काम किया, उसके साथ साथ में जो भी हम पब्लिक कॉन्टेक्ट में गए हैं, जैसे लोगों के सिंचाई का कूल है, उस सिंचाई के कूल के काम के लिए हमने बजट का आवंटन किया, उसमें काम करवाए हैं। लोगों की डिमांड थी रेन शेल्टर्स बनवाए हैं, कहीं पे बहुत जेन्युइन जो टॉयलेट्स वगैरह की डिमांड थी उसको हमने पूरा किया है। स्कूल में कई डिमांड स्कूल प्रबंधन की तरफ से भी हम हमें आई है, हमने वो काम किए हैं। अपने जिला परिषद के कार्यकाल में लगभग चालीस लाख के आसपास जो है मेरे मेरे अपने हेड में मुझे आवंटन हुआ था। उसके साथ साथ में चालीस लाख या चालीस से पैंतालीस लाख रुपए जो है बाकी सोर्सेज से हमने फंड की व्यवस्था की है, जो लोगों का जो काम है उसको हमने उसमें करने की कोशिश की है। उसके साथ साथ जो भी पब्लिक इश्यूज थे, जो जनता से जुड़े हुए जो मुद्दे थे, जो जनता का सरोकार था, उसमें हमने ये कोशिश की है कि सच्चे जनप्रतिनिधि के रूप में उनके कंसर्न्स को जो है लोगों तक पहुंचाना है, ये प्रशासन तक और सरकार तक पहुंचाना है, क्योंकि हमारा मानना है कि एक जनप्रतिनिधि जो है सरकार और प्रशासन और जनता के बीच में कड़ी का काम करती है। तो इस कड़ी के काम, इस कड़ी के रूप में हमने काम करने की कोशिश की है और हमने ये कोशिश की है कि जो हमारी जुरिस्डिक्शन है, जो हमारा जिला परिषद का वार्ड है, उससे बाहर के इलाकों में भी जो लाहौल स्पीति के जो ज्वलंत मुद्दे हैं उस पर हमने जो है अपनी आवाज़ को पूरे पाँच साल जो है बुलंद रखा है।
जी, और एक और चीज़ है जसपा जी कि आपकी जो कार्य प्रणाली रही है ये बहुत ही प्रभावित करने वाली रही है। सिर्फ आपके वार्ड के लोगों का ही समर्थन आपको नहीं मिला, वार्ड के बाहर के लोगों का भी आपको काफ़ी समर्थन मिला है। ऐसे में जनप्रतिनिधि के रूप में आपने उनकी किस तरह से मदद की, या मैं कहूँ कि आपकी जो पाँच साल का जो कार्यकाल था वो इतना प्रभावित करने वाला था जितना लोगों ने हमें आपके बारे में बताया है। क्योंकि देखिए हम तो खुद लाहौल स्पीति के निवासी नहीं हैं, तो वहाँ की ग्राउंड रियलिटी को हम उस तरीके से नहीं जानते, पर जितना लोगों ने हमें आपके बारे में बताया है, हमारे पेज के साथ जुड़े हुए लाहौल स्पीति की जनता ने हम तक पहुँचाया है कि आपने अपने वार्ड के बाहर भी लोगों को अपनी कार्य प्रणाली से बहुत प्रभावित किया। उनके लिए एक जनप्रतिनिधि के रूप में आपकी क्या भूमिका रही?
<clears throat> जैसे कि आप कह रहे हैं कि जो मेरे जुरिस्डिक्शन थी, जो मेरे ज़िला परिषद क्षेत्र था, उसके बाहर के लोग आ, मेरे साथ संपर्क में आए, क्योंकि जब जैसे जैसे हम स्टेप वाइज काम करते रहे, अपने वार्ड के अंदर काम करते रहे, तो वो वो चर्चा जो है आसपास के सराउंडिंग के जो लोग थे उन तक भी गई। और बहुत सारे लोग, खासकर ये जो सड़कों का निर्माण है, इसमें जो फॉर्मेलिटीज़ हैं, जो डॉक्यूमेंटेशन है, जो अड़चने हैं, उसमें उससे संबंधित बात करने के लिए बहुत सारे लोग हमसे संपर्क साधते थे। हमारे पास गांव का गांव उठ के आता था कि हमारे लिए जो हमने इस तरह का कोई एक रेलिवेंट रोड का निर्माण करना है, तो उसमें हमारे हमें जो आपकी मदद की ज़रूरत है। तो जो गाइडेंस जो हमसे हो सकता था, जो भी एफर्ट्स हमसे हो सकते थे, वो हमने करने की कोशिश की है। लेकिन चूंकि हमारा जो बजट आवंटन का जो है एक लिमिटेड जो हमारा एरिया है, हम उसके बाहर नहीं कर सकते थे, तो हम एक सीमित साधनों के साथ ही हमने उनकी मदद करने की कोशिश की है। उसके साथ साथ जैसे मैंने पहले भी कहा कि लाहौल स्पीति का कहीं भी कोई इशू रहा हो तो हमने उस इशू को सॉर्ट आउट करने की कोशिश की है। और आज भी हमारे पास जो भी प्लेटफॉर्म है, जिस भी प्लेटफॉर्म पे हम काम कर रहे हैं, पब्लिक सर्विस में है, तो कोई भी इशू हमारे सामने आता, हमारी कोशिश रहती है कि उस इशू को हम उठाएं और उसका कोई रिजल्ट ओरिएंटेड कोई काम जो है हमसे हो। तो हमें इस, इस ये जो जो लोगों का जो अप्रिशिएशन है, लोग जो तारीफ़ करते हैं, इस ये हमारी जो काम है, हमारी जो मेहनत है, इसका मेहनताना हम इसको मानते हैं।
जी, वाकई बहुत ही कमाल का टेन्योर रहा आपका ये अ, 2016 टू 2021। और इसके साथ ही अब मैं अंत में आपसे ये सवाल, सवाल तो नहीं कह सकते, अब ये जनता के नाम आपका एक संदेश ही होगा, तो मैं चाहूँगी कि आप बहुत सारे लोगों की पहली पसंद हैं। लोग आज भी जो है जिस तरीके से देखिए, अभी तो आपके कार्यकाल को समाप्त हुए जो है वो काफ़ी वक्त हो गया है, मैं कहूँ कि आ, साल दो साल बीत चुके हैं, ऐसे में भी लोग आपको जो है इतना ज़्यादा आपके उस कार्य प्रणाली से प्रभावित हैं कि उन्होंने स्पेशली हमें रिक्वेस्ट किया। ऐसे में जनता के नाम एक संदेश तो बनता है।
मैं आपके माध्यम से, Amigos Blink के माध्यम से अपने लोगों को ये संदेश देना चाहता हूँ, खासकर जो हमारे जनप्रतिनिधि नए चुनकर आए हैं, कि पब्लिक इश्यूज़ को आज क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, तो हम जो पब्लिक इश्यूज़ को उठाना चाहते हैं, हम बड़े अच्छे से इसको उठा सकते हैं, उठा रहे हैं। लेकिन आ, क्योंकि इश्यूज़ उठाना ही आपके लीडरशिप की प्राइमरी क्वालिटी नहीं हो सकती है। आपके जो ओहदे हैं, आपका जो काम, आपको जो काम करने की जो अपॉर्चुनिटी विभिन्न पदों पर आपको मिला है, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, जो लोगों की जो जेन्युइन डिमांड्स हैं, उसको ध्यान में रखते हुए आपको लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ फोकस्ड होकर काम करने की ज़रूरत है, ताकि आने वाले समय के अंदर जब आपका कार्यकाल समाप्ति की तरफ जाए तो आपके पास बताने को हो कि आपके टेन्योर के अंदर आपने क्या ग्राउंड रियलिटी, आपने ग्राउंड पे क्या काम किए हैं, धरातल पे क्या हम आपने लोगों के इश्यूज को सॉर्ट आउट किया है। वहीं साथ साथ में जो जेन्युइन मुद्दे हैं जो आपके कार्यक्षेत्र में तो नहीं है, लेकिन एक जनप्रतिनिधि के रूप में उसको उजागर करने की, उसको लोगों के सामने रखने की, उसको शासन प्रशासन तक ले जाने की आपकी जो जिम्मेवारी होती है, आपको जो है उन दोनों इशू, उन दोनों कामों को जो है तालमेल बिठाकर आपको आगे ले जाने की जरूरत होगी। तभी जो है आप अपने जो टेन्योर है, अपना जो कार्यकाल है, उसकी प्रासंगिकता को आप जो है जस्टिफाई कर पाएंगे।
जी, बहुत खूब। सुदर्शन जसपा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। वाकई हमें बहुत अच्छा लगा और जितना आपके बारे में सुने था आप जो है वाकई उसे जस्टिफाइड करते हैं। Thank you so much Jaspa ji. और मैं चाहूँगी कि अगर जनता के आप रिलेटेड, आज की इस परिचर्चा से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप ज़रूर मुझे आप मैसेज के माध्यम से बताएं, कमेंट सेक्शन में बताएं, और मैं कोशिश करूंगी कि जास्पा जी आप उनके भी जो है वो जवाब देने के लिए ज़रूर हमारे बीच में आएँ। So first of all thank you so much Jaspa ji.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसे आपने कहा कि कोई भी सवाल अगर मुझसे पूछा जाता तो मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं उससे आपसे जुड़कर जो है उन सवालों का जवाब दूं, और मैं मैं ये कोशिश करूं कि एक जनप्रतिनिधि के रूप में, क्योंकि मेरी जवाबदेही है जनता के सवालों की, तो मैं जो है उस जवाबदेही को, उस, उस उत्तरदायित्व को जो है जिम्मेदारी से निभाऊं। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी हाँ, तो जी ये थे हमारे साथ पूर्व ज़िला परिषद सदस्य जालमा और वर्तमान में एलपीएस के चेयरमैन सुदर्शन जास्पा जी। आज इनके साथ हमने यहाँ पे चर्चा परिचर्चा की इनके कार्यकाल के बारे में, जिससे प्रभावित होकर बहुत से लोगों ने हमें रिक्वेस्ट किया था कि हम जास्पा जी को अपने कार्यक्रम में लेकर आएँ। तो आज ये पॉसिबल हुआ। आपको कैसी लगी आज की ये परिचर्चा हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि इनके विचार बहुत सारे और भी लोगों तक पहुंच सके। Amigos Blink से इसी तरह जुड़े रहिए और भी बहुत सारे प्रोग्राम्स को एंजॉय कीजिए। और thank you so much everyone. YouTube पे हमें कीजिए सब्सक्राइब और इंस्टाग्राम पे हमें कीजिए फॉलो और फेसबुक पे comment, share and like. Thank you so much everyone. जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल। नमस्कार। Amigos Blink, freezing time in a blink.